मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन लिए और बैल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आप मेरे नए वीडियो सबसे पहले देख सके और ये बिल्कुल फ्री है वेलकम टिमांशीज वर्ड नवरात्रे के व्रच चल रहे हैं और उसके अंदर कुट्टू के आटे की पूरी सब लोग पसंद करते हैं बनाना तो आज मैं आपके लेके आई हूँ कुट्टू के आटे की पूरी और ये नवरात्रों में भी खाई जाती है और आप वैसे भी बना सकते हैं बहुत ही easy recipe है तो आईए start करते हैं देखे विवर्स ये मैंने कुट्टू का आटा ले लिया है ये थोड़ा सा मोटा होता है ये इसके अंदर डालूँगी तो यहां मैंने पतला कदू कस ले लिया है और इसे मैं कदू कस कर रही हूँ आप चाहें तो हाथ से अच्छे से मैश करके भी इसमें आलू डाल सकते हैं आलू डालने से ये थोड़ी सोफ्ट हो जाती है पूरी और बहुत ही अच्छा आटा गुटता है क्योंकि इसके अंदर हम नॉर्मल आटा बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं वरत के लिए बना रहे हैं और क्योंकि आटा थोड़ा मोटा है ये तो इससे आलू डालने से बहुत अच्छी और सौफ्ट पूरी बने आदा च्छोटा चमच कदूकस की विए अद्रक डाल दी है अद्रक से बहुत ही टेस्टी हो जाएगा ये पूरी और इसके बाद इसक अदर मैंने तेल डाला है प्लेइन ऑईल डाला है आप इसकी घीवी इस्तमाल कर सकते हैं और ये गरम तेल था ये डाल दिया है इसके अंदर इससे हमारी पूरी कड़क बनेगी और इसको मिक्स कर देंगे अब और अच्छे से एक बार तेल मिक्स होने के बाद इसको पानी थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम टाइट पूरी वाला आटा गूत लेंगे रोटी के आटे से इसका आटा थोड़ा टाइट होता है और थोड़ा टाइम लगता है गूतने में थोड़ा इसमें आपको मेहनत करनी होगी दबाके और बिल्कुल अच्छे से गूतना होगा थोड़ा टाइट आटा होना चाहिए इसका और देखिए यह हमारा आटा गुद गया है अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा तेल डाल दूँगी और इसको एक बार फिर से अच्छे से मत लेंगे ताकि यह बिल्कुल अच्छे से स्मूध हो जाए और सॉफ्ट हो जाए हमारा आ इसके अंदर अद्रग डली है बहुत ही इच्छा स्वाद आएगा उससे तो यह मैंने 10 मिन रग दिया था इसको आईए अब इसके पूरिया बनाना स्टार्ट करते हैं तो इस तरीके की मैंने लोई बना ली है छोटे साइस की आप चाहे तो बड़ी पूरी भी बना सकते है और इसके अंदर वोई कुट्टू का यहाटा लगा के मैंने पूरी बेल ली है और देखिए इस तरीके से मैं पूरी बेल ली है जादा मोटी नहीं होनी चाहिए और जादा पतली भी नहीं होनी चाहिए आईए इसको मीडियम आज पे जो तेल हमने गरम करके रखा है इसमे गरम होना चाहिए तेल तो देखिए यह हमारे एकदम से पूरी फूल गई है अगर आटे को अच्छे से मूथेंगे और मस लेंगे तो आपकी पूरी भी इसी तरीके से जल्दी से फूल जाएगी और देखिए इसी तरीके से मैं सारी पूरियों को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राय कर लूँगी अच्छे से तरीके से हमको फ्राय करना है पूरी को कच्छी नहीं रहनी चाहिए इस तरीके से ब्राउन स्पॉर्ट आने चाहिए इसके उपर तो देखिए सारी पूरियों मैंने बना के रख ली है और यह मैंने सर्फ की है आलू की व्रतवाली सबजी क इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पे अविलेबल है आप चाहे तो वह क्लिक करके देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यह फिर उपर लिंक में क्लिक करके इस रेसिपी देख सकते हैं आलू कि रतवाली सबजी की तो आई होप आपको कुट्टू के आटे की पूरी बहु और यह कुछ दूसरे विडियोस हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं थैंक यू